लेटस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस्ट कबरे सबसे पहले इसलिए आज हम आपकी मुश्किलों का आसान करने के लिए ट्रेन टिकट से जुड़ी कई अहम जानकारियां दे रहे हैं अगर आप गलती से टिकट घर पर भूल गए या फिर रिजर्वेशन टिकट खो जाए हो तो क्या करें या फिर आपकी ट्रेन छूट गई तो क्या आपके टिकट के पैसे डूब गए या फिर आपकी टिकट जिस स्टेशन तकी है और अचानक आपको सफर के दौरान उससे करना होगा जवाब अगर आपने ये टिकट लिया है और ट्रेन में जाने के बाद आपको पता लगा कि टिकट खो गया है और आपके पास लेप्टॉप या आईपैड या मूबाइल पर दिखाने का ऑप्शन भी नहीं है तो आप टीटी को 50 रुपे पेनल्टी देकर प्लाइपार्ट पर टिकट है तो वे उससे ट्रेन में यात्रा कर सकता है जवाब अगर इमरजेंसि में यात्री ट्रेन में सवार होता है तो उसे भौरन पहले टीटी से संपरक करके टिकट का अनुरोध करना चाहएए उस थिती में यात्री से 250 रुपे पेनल्टी और यात्रा का किराया वसूला जाएगा प्लाटफॉर्म टिकट का फाइदा इतना ही होगा कि यात्री से किराया वसूलते वक्त डिपार्चर स्टेशन उसे ही माना जाएगा जहां से platform ticket खरीदा गया होगा और किराया भी उसी category का वसूला जाएगा जिसमें यात्री सफर कर रहा होगा ये भी पढ़े train में ततकाल ticket बुग करने के 11 नियम यात्रा के दोरान नहीं रहेगी कोई टेशन 3. सवाल ट्रेन छूटने के बाद भी आप रिफंड पाने के हटदार है जवाब अगर आपकी train मिस हो गई है तो आप TDR भरकर अपने ticket के बेस पेयर की 50% राशी रिफंड के और पर पा सकते हैं लेकिन आपको ये काम तई समय सीमा के भीतर करना होगा अगर आपकी train मिस हो गई है तो टीटी अगले दो स्टेशनों तक आपकी seat किसी को अलोट नहीं कर सकता अगले दो स्टेशनों बड़ ट्रेन से पहले पहुचकर आप अपना सफर पूरा कर सकते हैं लेकिन दो स्टेशनों के बाद टीटी आरे सीट टिकट वाले यातरी को ये सीट अलोट कर सकते हैं अगर आपने जिस स्टेशन तक का टिकट लिया और आपको उसके भी आगे जाना है तो railway आपको सफर के दोरान ही ticket को आगे तक के लिए बढ़वाने की सुविधा देती है ये भी पढ़े train ticket बेज कर कर सकते हैं कमाई होगा अच्छी income